Hello students, मेरा नाम है प्रशान जैन और इस वीडियो में हम लोग Pre-RMO नोटिफिकेशन के बारे में discussion करेंगे Pre-RMO examination 11 अगस्ट 2019 को होने वाला है और उस exam में पिछले साल की cut-off क्या रही थी और क्या reference books आप use कर सकते हैं वो हमने इस वीडियो में cover किया है सबसे पहले हम लोग जितनी भी stages होती है International Mathematics Olympiad की उसको जान लेते हैं Pre-RMO first step है IMO के लिए Asian Mathematics Olympiad के लिए और EGMO European Girls Mathematics Olympiad के लिए सबसे prestigious जो IMO examination है उसकी 6 stages जो होती है first stage है Pre-RMO, second stage है RMO, third stage है INMO, fourth stage है IMO TC, fifth stage है Pre-Departure Training Camp और sixth stage है IMO first stage Pre-RMO जो सबसे बड़ा examination and mathematics Olympiad से related उसके बारे में हम लोग mainly इस वीडियो में discussion करेंगे कुछ important dates and facts जान लेते हैं Pre-RMO के बारे में सबसे पहले eligibility criteria क्या eligibility है Class 8 से लेकर 12 तक के सारे बच्चे ये examination दे सकते हैं बच्चों का जो year of birth है वो 2000 या फिर 2000 के बाद वाला होना चाहिए Second हम लोग कुछ important dates के बारे में discussion कर लेते हैं जो center registration की जो dates है वो 1st June से लेकर 30th June तक है student registration के लिए dates 1st June से 7th of July तक है ये सारे registrations MTAI की website पर होगे mtai.org.in अगर मैं number of seats की बात करूँ तो हर एक region की 300 seats है ये MTAI ने बहुत अच्छे से describe कर रखी है जो regions है उसके अलावा KV और JNV को अलग से quota दिया गया है KV के अंदर जित्ते भी बच्चे register करेंगे All India level पे और JNV के अंदर भी 5% बच्चे select होंगे 8 से लेकर 11 की category में और 12 के अंदर 1% of all the students select होंगे अगर मैं बाकी सारे regions की बात करो 300 seats जैसे मैंने आपको बताया वो 8 से लेकर 11 क्लास तक के बच्चों के लिए है और 12 क्लास के बच्चों के लिए 60 seats अलग से होती है Next हम paper pattern के बारे में बात कर लेते हैं Paper तीन sections में divided होता है पहला section होता है short questions का इसमें 6 questions आते हैं और हर एक question के 2 marks होता है Second section long questions का होता है जिसके अंदर 15 questions आते हैं और हर एक question 3 marks का होता है Last वाला होता है very long उसके अंदर 9 questions आते हैं और हर एक question 5 marks का होता है टोटल अगर मैं बात करो तो 30 questions आते हैं और paper का जो weightage है वो 102 marks का होता है Next हम लोग syllabus का discussion कर लेते हैं syllabus के अंदर number system, number theory जिसको बोलते हैं algebra जिसमें quadratic equations, polynomials, sequence and series, combinatorics ये सब आता है inequalities, geometry और problem solving, elementary graph theory, coordinate geometry ये सब चीज़े pre-RM के syllabus में prescribed है इसके अंदर जो note करने वाली बात है वो ये है कि calculus और statistics syllabus का पार्ट नहीं है syllabus का जो level होता है, वो 11th और 12th class का level होता है मगर problem के अंदर जो difficulty level होता है, वो इनसे भी ज़्यादा होता है और इसको MTII ने इस तरह से लिखा है कि जो problem का level होता है वो और ज़्यादा sophisticated होता है जो problem का level है, वो pre-RMO से ज़्यादा difficult RMO में होता है RMO से ज़्यादा difficult Inmo में होता है Inmo से ज़्यादा difficult IMO में होता है अब next, काफी important discussion है वो यह है कि पिछले साल की cut-off क्या रही थी यह जो stats होते हैं, यह इसलिए important होते हैं ताकि जो बच्चे इस साल prepare कर रहे हैं उनको यह idea रहे कि उनको क्या score target करना है तो हम लोगों ने दो parts में यह states या फिर regions को मैं बोलने तो define किया है कुछ ऐसे regions है जहां पर cut-off काफी high जाती है जैसे आंदरप्रदेश हो गया, तेलांगना हो गया, महराष्टरा हो गया, राजस्थान हो गया उन सब की cut-offs आप अपनी screen पे देख सकते हैं जैसे आंदरप्रदेश की 8 से लेकर 11 तक की class की cut-off 28 थी और 12 की cut-off 18 थी अगर मैं राजस्थान की बात करो तो 8 से लेकर 11 तक की cut-off 19 marks थी और 12 क्लास की cut-off 30 marks थी तो इस तरह से सारे regions की cut-off है वो हम लोगों ने दे रखी है यह अब जो screen पर आप देख रहे हैं second category of regions है जहां पर cut-off relatively low जाती है कुछ states में दो number भी cut-off गई थी जो आप सबसे last में देख रहे हैं उसके अलावा इस वीडियो को यहां पर pause करके आप अपने region की cut-off देख सकते हैं next जो है वो है reference books और previous year problems previous year problems olympi.hbcsc.res.in website पर आपको मिल जाएगी और जो books इसके लिए prescribed है जो MTI ने लिखी है वो इस तरह से हैं कि pre college mathematics book होती है वो आपको यूज कर सकते हैं problem primer है mathematical circles है इस तरह की जो पूरी book की list है वो आपकी screen पर आप देख सकते हैं उसके अलावा अगर आप लोग coaching student है तो बहुत सारे coachings अपना एक compendium टाइप का material भी देते हैं pre-RMO का वो भी आप refer कर सकते हैं और अगर आप classes कर रहे हैं pre-RMO की तो साथ के साथ यह जो problems है वो करना आपके लिए beneficial होगा इसके अलावा एक और वीडियो मैं record करूँगा जिसके अंदर में pre-RMO की strategy और tips and tricks के किस तरह से आप high score कर सकते हैं pre-RMO के अंदर वो भी मैं आपसे discuss करूँगा I hope आपको इस वीडियो समझ में आया होगा Thank you